अरे भाई क्या बात है इतने, ओ माय गॉड, ये टूटा हुआ डिस्प्ले क्या हो गया?
सर मैंने ये डिस्प्ले दुकान से ख़रीदा, दुकान वाले ने मुझे चेक भी करा के दिया और इतना महँगा डिस्प्ले उसने उसने बोल के मुझे दिया। ये प्रॉपर वर्क भी नहीं कर रहा, पूरा रिस्पॉन्स भी नहीं कर रहा। कस्टमर ने मुझे ये वापस करा के गया, मेरे मुँह पे मार के गया। तो मुझे
अरे बाप रे, तो ये ऐसे कैसे यार, आपने चेक नहीं किया इसको प्रॉपर तरीके से?
सर दुकानदार ने पूरा चेक करवा के मुझे दिया था और जब मैं यहाँ पे ला के उसके मोबाइल कस्टमर के मोबाइल में लगा के दिया तो उसने प्रॉपर वर्क भी नहीं करा था।
हाँ, तो ये अभी ऐसे कैसे टूट गया? इसको किसने,
सर इसको मैंने तोड़ दिया सर, कस्टमर मेरे मुँह पे मार गया वो।
तो ये तो नुकसान हो गया आपका।
सर मैं क्या करूँ इसके लिए बताइए आप।
मेरे पास एक सोल्यूशन है, आपको ना यूज़ करना चाहिए हमारा नया टेस्टिंग डिवाइस। ये ये JCID का एक नया टेस्टिंग डिवाइस है, जिससे आप अपने iPhone और एंड्रॉयड के दोनों के टच को आप डिस्प्ले को यू लगा के उसको चेक कर सकते हो।
सर ये क्या चीज़ है ये?
उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, आप इसको यूज़ करो।
सही सही में सर।
हाँ, और ये बेटर है। और मुझे पूरा यकीन है कि नेक्स्ट टाइम आप किसी भी डीलर से अगर डिस्प्ले खरीदोगे,
सर ये तो मेरे लिए बहुत अच्छा हो गया, मेरा बहुत पैसा बच जाएगा इसमें।
बहुत बढ़िया। बट आपको ये चलाने आना चाहिए।
तो सर इसके लिए मुझे क्या करना होगा?
आप मेरा पूरा वीडियो देखिए, मैंने इसमें इसको चलाते हुए दिखाया है।
Okay sir, thank you.
तो भाई मेरे पास आ चुका है JCID का वर्ल्ड फर्स्ट screen tester, जो iPhone और एंड्रॉयड के दोनों के लिए एकदम ज़बरदस्त है। जो भाई डिस्प्ले पे काम कर रहे हैं ना भाई, आपके लिए बना है। और जो भाई एक्चुअल में जो भी दुकानदार हैं जो डिस्प्ले अपने कस्टमरों को नया लगा के दे रहे हैं iPhone पे स्पेशल, तो ये उनके लिए है। बढ़िया एंड्रॉयड पे भी काम करता है। सो आइए देखते हैं इस बॉक्स के अंदर क्या है और ये कैसे काम करता है एक प्रैक्टिकल वीडियो के साथ। थोड़ा आप, आप पास, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा आपको इसमें मिलना क्या वाला है। सो आप देखिए कि इसके अंदर दो कनेक्टर आपको मिलेंगे, एक MIPI screen और एक EDP screen. तो यहाँ पर आप देखेंगे कि MIPI और ED, EDP screen के लिए आपके दो कनेक्टर आपको यहाँ पर मिल रहे हैं। एक बड़ा टच पैनल आपको देखने को मिलेगा जो पूरा टच है। तो एंड्रॉयड screen और iOS screen, मतलब ये एंड्रॉयड के और iPhone दोनों के ही आपके बेसिकली डिस्प्ले को टेस्ट कर लेगा। रिमूवेबल बैटरी है इसके अंदर, मतलब आपको बैटरी खुद इंसर्ट करनी पड़ेगी। बैटरी से चलता है, आपको कुछ इसमें लगाने की ज़रूरत नहीं है किसी भी प्रकार का यूएसबी केबल। आप चाहें तो बैटरी से भी और उसको कहीं से भी मूवेबल है, कहीं भी ले जा सकते हैं। ठीक है, वाईफाई अपग्रेडेड है, टच ऑपरेट है और पी और पीडी फास्ट चार्जिंग है, जल्दी चार्ज होती है बैटरी इसके अंदर, और मोर फंक्शन अगर बहुत सारी चीज़ है। तो इसके अंदर solid colour test, touching test और image टेस्ट और ग्रे लेवल टेस्ट ये आपका हो जाएगा, जो कि ओरिजिनल डिस्प्ले में कम ही हो पाता है चेक करने में। सपोर्ट screen, तो चलो आओ देखें, प्रैक्टिकल करें। तो सबसे पहले हम इसको ओपन करेंगे। ठीक है, ऑलरेडी ओपन हो चुका है, बट ये आपके लिए है। आप इसको बॉक्स को फर्स्ट बार जब इसको खोलेंगे तो आपको ये आपका मॉड्यूल मिलेगा। ये मॉड्यूल कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। आप देखें, बहुत अच्छी गोल्डन फिनिशिंग यहाँ पे दी हुई है। यहाँ पर भी आपको एक यूएसबी ए आपको यहाँ पर दिख रहा है और एक कार्ड एडेप्टर भी आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा, मे बी इसको अपग्रेड करने के लिए। और अगर हम बात करें यहाँ पर आप देखें तो यहाँ पर टाइप सी आपको दिख रहा है, और जिससे हम बेसिकली इसको ऑन कर सकते हैं या इसको चार्ज कर सकते हैं। तो सबसे पहले कुछ इस तरह का है, जिसमें आप यहाँ पे देखिए V fifteen P M screen tester यहाँ पे दिया है, JCID, और जो उसकी चाइनीज़ में भी लिखा हुआ है।
आपको इंटीग्रेटेड यहाँ पर कनेक्टर से दिखाई दे रहे होंगे EDP F PC connect port और MIPI F P C port. और यहाँ नोट अलग से लिखा है कि on the screen test F P C the F P C with EDP mark is EDP. मतलब वो कह रहे हैं कि जिस पत्ते के ऊपर EDP लिखा होगा उसको EDP, EDP पे लगाना है और जिस पत्ते के ऊपर एफपीसी लिखा, लिखा होगा उसको एफपीसी कनेक्टर पे लगाना है। मैं आपको दिखाऊंगा, कोई नहीं। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको पूरा अनबॉक्स तो मैं दिखाऊंगा ही, साथ में मैं सबसे पहले दिखाता हूँ कि इसके अंदर आ, मसला ये है, आप इसको दो तरीके से ऑन कर सकते हैं। देखिए, हम सबसे पहले इसको सिर्फ अपना नॉर्मल चार्जिंग केबल लगा के भी ऑन कर सकते हैं। यहाँ पे आइए थोड़ा सा, देखिए चार्जर लगाएंगे, नॉर्मल चार्जिंग केबल, और ये ऑन हो जाएगा। ये देखो JCID आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर, और ये ऑन हो चुका है V fifteen P M MIPI N E D P, और ये आपका, बट यहाँ पे देखो एक आपको मैसेज दे रहा है, टिप दे रहा है, please install iPhone 11 battery. Okay, तो अभी कैसा है ना, मान लो जैसे मुझे ये ले जाना है, अब मुझे किसी दूसरी दुकान में देना है, अब वहाँ पे मान लो कोई चार्जर लगाने का सीन नहीं है, तो आप चाहते हो कि इसको यार ऐसा बना लें कि आप बटन, बटन दबाओ चालू हो जाए और चलता रहे। तो भैया इधर आओ, आपने करना क्या है, आपने पीछे का इसको खोलना है, ओपन, ठीक है, ये हमने ओपन किया, डन। अब हम इसको खोलेंगे, आपने आगे की ओर स्लाइड करना है और ये उतार देना है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर एक बैटरी इंस्टॉल कर सकते हैं मैनुअली। कंपनी आपको बैटरी नहीं देती है, आपने खुद लगाना है। तो आपने दुकान में जाना है, अपनी दुकान से एक iPhone 11 की बैटरी परचेस कर लेना है और वो यहाँ पर लाके लगा देना है। देखो यहाँ पर आपको इस बैटरी लगाने का कनेक्टर दिखाई देगा, यहाँ पर दिख रहा है यहाँ पर, बस, और आपने बैटरी लगा देना है और इस तरीके से उसको पैक कर देना है। तो ये हो जाएगी आपकी एक विदाउट चार्जर, मतलब विदाउट पावर केबल, आपने किसी भी तरह का पावर केबल लगाने की ज़रूरत नहीं है। अब हम ये स्क्रू वापस लगा देते हैं। तो कंपनी अपने कस्टमर को देता है कि भाई अगर आप चाहते हैं कि आप इसको मूवेबल बनाना चाहते हैं, तो आप एक जगह से दूसरी जगह ले जाना चाहते हैं, आप नहीं चाहते कि लगातार आप इसमें एक यूएसबी फंसा के चलें, तो भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं, बट आपको अपनी खुद की बैटरी यूज़ करनी पड़ेगी। अब आइए इधर, अब सबसे पहले इसके अंदर हमें क्या मिलता है, तो वो सबसे पहले इसके अंदर हमें मिलता है, हमें क्योंकि इसका टच काफ़ी बड़ा है, एक बिल्कुल जैसे पहले के जो 2000 के हमारे टाइम पे, 2010 के टाइम पे हमारे फ़ोन आते थे, उस ज़माने के हमारे बेसिकली आप देख लो तो फ़ोन के टच पैनल जैसे दिखाई दे रहे हैं। आपको इसके साथ मिलता है एक screen गार्ड। screen गार्ड के लिए आप जैसे देख सकते हैं यहाँ पर, ये इसके पहुँचने के लिए, ताकि डस्ट आपकी निकाल, निकाल सकें। वाइप्स मिल रहे हैं, वाइप्स क्लोथ्स, और आपको मिलता है इसके साथ, मैं आपको दिखाऊंगा ये सारे फ्लैक्स केबल। देखिए भाई, ये फ्लैक्स केबल है आपके 15 प्रो मैक्स तक। तो आप देखो ये 15 प्रो मैक्स का केबल है, ठीक है, ये iPhone 12 का है, ये iPhone 12 मिनी का है, iPhone 12 PM आपका प्रो मैक्स। तो ये सारे आपके केबल हैं। अब जैसे कि मैंने आपको एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, जैसे मान लो मैं 15 प्रो मैक्स का केबल को ओपन करता हूँ, ठीक है, दो केबल मैं आपको ओपन करता हूँ। एक तो पूरा प्रैक्टिकली आपको बताऊंगा और आप वीडियो में बने रहना, नहीं तो आपको ये चलाते नहीं आएगा। ये देखो, एक मैंने ये निकाला, ठीक है, और एक ये मैंने निकाल लिया केबल, और एक केबल मैं यहाँ पर निकालता हूँ जिसका मेरे पास अभी डिस्प्ले है आपको टेस्ट करने के लिए iPhone 11। तो iPhone 11 निकालूंगा यहाँ पर, 15 प्रो मैक्स, ये iPhone 11, ये iPhone 11 हो गया, ओके, ये हो गया 11, ठीक है, डन। ये तो आप ध्यान देना, सबसे पहले तो आपको देखने की बात यह है कि देखो जिस पत्ते के ऊपर EDP लिखा होगा, आप देख रहे हैं यहाँ पे EDP है ना, उस, उस पत्ते को आपको ये EDP वाले कनेक्टर पे लगाना है, मतलब आपको यहाँ लगाना है, ठीक है। EDP मार्क है इसके अंदर, और जिसके अंदर EDP मार्क नहीं है और जिसके अंदर MIPI मार्क है उसको आपको MIPI वाले कनेक्टर पे लगाना है। बस दिमाग में रखना, MIPI इधर, EDP इधर, डन। तो हम इसको वापस डाल लेंगे इसके अंदर। तो ये सारे आपको इसके अंदर फ्री मिलेंगे, आपको इसको अलग से परचेस करने की ज़रूरत नहीं है। अब इसके अलावा ये देखिए कितने सारे पत्ते ही पत्ते हैं, वाओ, XR हो गया, मतलब सारे मॉडल कवर किए इन्होंने, 14 प्रो, ठीक है। और तो ये आपको मिलेगा, ये देखो ये भी पत्ता है, ओ माय गॉड, 14 प्रो मैक्स, देखो इस पर भी आप देखो तो आपको EDP लिखा हुआ है, दिखाई दे रहा है यहाँ पर, डन। तो ये हो गया, और ये रहा इसका screen गार्ड। तो आप screen गार्ड यूज़ कर सकते हैं, और इस तरीके से आप पहले इस वाइप से आप इसको क्लीन करके screen गार्ड लगा सकते हैं और इसको यूज़ कर सकते हैं बिल्कुल ओरिजिनल तरीके से। मैं इसका अलग से रील बनाऊंगा, इसलिए मैं इसको लगा नहीं रहा हूँ, मैं नेक्स्ट अपने रील में इसको लगा के दिखाऊंगा। अब हमें करना क्या है, अब इसको हम कैसे यूज़ करेंगे, आइए। तो ये समझ लिया आपने, और इसके साथ आपको मिलेगा जेसी का बार कोड, दिखाइए ज़रा इसको। तो आप इसको, आप इसको स्कैन कर लो और प्रोडक्ट आप मैनुअल यहाँ से इसका प्रोडक्ट मैनुअल कैसे चलाना है ये भी पता चल जाएगा। और ये चाइनीज़ में है और ये इंग्लिश में है, ठीक है, डन। तो हम इसको पूरा की पूरा रख देते हैं इधर, ठीक है। और ये screen गार्ड का यूज़ हम करेंगे नेक्स्ट उसमें। देखिए ये बिल्कुल नए जैसा है, यहाँ दिखाइए, ये देखिए ये बिल्कुल नए जैसा है, वन टाइम जैसा पहली बार पन्नी आप ही उतारोगे, हाँ बिल्कुल फ्रेश मॉड्यूल। तो ये एक बहुत कमाल का और ज़बरदस्त प्रोडक्ट होने वाला है, ठीक है, हम इसको बाद में यूज़ करेंगे, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, सबसे पहले इसको हम फ-, इसके फंक्शन देखते हैं। उसके बाद हमारे पास एक डिस्प्ले है जो हाल ही में हमने नई परचेस की है, iPhone 11 और ये देखिए, अब ये डिस्प्ले इधर है। अब ये डिस्प्ले को हम देखते हैं कि इस डिस्प्ले के अंदर कहीं ऐसा तो नहीं है कि कहीं डॉट तो नहीं है, टच प्रॉपर वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा। सिर्फ टच का वर्क करना है इतना नहीं है, टच रिस्पॉन्सिव होना चाहिए। आपकी टू फिंगर, आपकी थ्री फिंगर, मल्टीपल फिंगर आपका वर्क करना चाहिए। आप समझ रहे हैं मेरी बात? टच का आपका प्रॉपर रिस्पॉन्स होना चाहिए, आपके कलर करेक्शन ओके होने चाहिए, refresh rate आपका अच्छा होना चाहिए, और बहुत सारी चीज़ें जो आपको डिस्प्ले में आपको आज सीखने मिलेगी। ब्राइटनेस आपकी प्रॉपर होनी चाहिए। आइए, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, अभी तो फिलहाल हम iPhone 11 की बैटरी नहीं लगाएंगे, सीधे इसको यहाँ लगाएंगे। आप यहाँ से दिखाइए ऊपर से, इस तरह से देखिए पूरा चाइनीज़ में आ रहा है। तो आपने बिल्कुल भी नहीं घबराना है, आपने सिर्फ इसको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको लैंग्वेज में क्लिक करना है और इंग्लिश में टिक कर देना है, that's it, बस। तो मेरे कोई भी जो भाई देख रहा है, स्टूडेंट हो या टेक्नीशियन हो, वो भाई इजीली कर लेगा, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। अब आपने सेटिंग में आके सबसे पहले देखना है क्या क्या है। सर्वर सेलेक्ट, तो इसको चाइना में ही रहने देना। अगर आप यूएसए में परचेस कर रहे हैं मेरा वीडियो देख के, इन केस कोई इंडियन भाई है जो हिंदी से समझ रहा है और यूएस में बैठा है, तो यूएस में यूएस का वर्जन सेलेक्ट करना, ईरान में ईरान का, और हांगकांग में हो तो चाइना का ये वाला, नहीं तो नॉर्मल चाइना, एशिया में आपने नॉर्मली ये लेना है। वाईफाई सेलेक्ट कर लेना। तो देखो मेरा ऑलरेडी वाईफाई यहाँ पर, जैसे आप वाईफाई को कनेक्ट करोगे तो वाईफाई आपका जो भी आपके कमरे में मिलेगा वो वाईफाई इसको ढूंढेगा। तो देखो मेरा ऑलरेडी वाईफाई ढूंढ भी लिया और कनेक्ट भी कर दिया, मैंने ऑलरेडी कनेक्ट किया था, सो मैं इसको फिर से कंफर्म नहीं करूँगा, मतलब इसको कनेक्ट नहीं करूँगा, ऑलरेडी है। जैसे मान लो चलो कर ही देता हूँ, ये मैंने किया। अब मैं यहाँ पे अपना पासवर्ड डालूंगा, ये देखो सिर्फ कनेक्ट करके डायरेक्ट कनेक्ट हो जाता है। आप यहाँ से इसको रिसेट भी कर सकते हैं, आप चाहें तो ब्लूटूथ भी कनेक्ट कर सकते हैं, और गारंटी के लिए आपको अकाउंट के साथ बाइंड करना पड़ेगा इसको। और अबाउट में जाके आप इसका अपग्रेड, मतलब अगर कुछ फर्मवेयर अपग्रेड है तो वो भी आप इसको अपग्रेड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये अभी वेरीफाई कर रहा है, अपग्रेड हो रहा है, और देखो लास्ट तो ये बता रहा है this is the latest version. इसमें आप अबाउट में जाके देख सकते हैं, तो ये हो गया है। बजर, जो भी बजर बज रहा है बार बार, आप उसको बंद कर सकते हैं। हाइबरनेशन मतलब स्लीप होता है, आप इसको स्लीप मोड में कब भेजना चाहते हैं? भाई मैं तो कभी नहीं भेजना चाहता, पर मैं चाहता हूँ कि एक मिनट का स्लीप मोड में चला जाए ताकि मेरी बैटरी सेव रहे, ठीक है। तो शट डाउन मतलब आप इसको चाहते हैं कि ऑटोमेटिकली ये शट डाउन हो जाए, अगर मान लो मैं यूज़ नहीं कर रहा हूँ तो शट डाउन कर सकते हैं आप इसको। और अपग्रेड, ये लॉग है, जैसे आपका कब कब कौन कौन सा अपडेट मिला आपको। जैसे ये पहला अपडेट वर्जन 1.02 में आया, ठीक है, और cancel the popup of loading data, तो बहुत सारी चीज़ें जो अपडेट हुई। फिर वर्जन 1.03 चला, अभी वन, वर्जन 1.05 है जो कि लेटेस्ट अपडेट है। तो उसमें आप पढ़ सकते हैं कि आपको क्या-क्या अपडेट मिला है। Optimize tips and fix non problem, optimize the touch base, simplified drawing and filling mode, तो ये सारा अपडेट मिलेगा, जो कि कंपनी की कहने की बात है भाई अपडेट कर रही है। नहीं तो बहुत से ऐसे प्रोडक्ट देखे हैं जो अपडेट ही नहीं है, क्योंकि JCID एक वर्ल्ड की सबसे टॉप एंड कंपनी, कंपनियों में से एक होती है। आप इसका खुद का टच चेक कर सकते हैं भाई साहब कि इसका टच कैसा चल रहा है, रिस्पॉन्सिव है कि नहीं है। तो इसका टच भी चेक कर सकते हैं कि भाई अगर आप कहीं से खरीद रहे हैं तो इसको टच भी चेक कर लो। तो बस इतना ही है। अब इसमें आपको सारी फंक्शन दिए हुए हैं और ये सारे फंक्शन मैं आपको बताता हूँ किस तरह से यूज़ करना है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, ऐसा नहीं, ऊपर रखो, ऐसा सीधा रखो ना, ऐसा जैसा तुम देखते हो ना पिक्चर, ऐसा रखो और दोनों हाथ से पकड़ो।
हम्म।
अच्छा हाँ, हिलाने नहीं,
हाथ हाथ आपके ऊपर चला जाएगा ना इसलिए।
हाँ आ रहा है, टच करो और ऊपर करो, टच करो, चालू करो,
नहीं आएगा। हम्म।
ठीक है। अब सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपना कनेक्टर लेना है। ये देखिए iPhone 11 का कनेक्टर है और यहाँ पर थोड़ा जूम कीजिए, आपको इस MIPI की प्लेट को ऊपर करना है। ये देखिए, तो ये बिल्कुल नॉर्मल आपके जो कनेक्टर्स होते हैं मेल फीमेल, आ, ये स्लाइडिंग कनेक्टर्स हैं। आपने इसको अंदर डालना है इस तरीके से, ये चला गया और उसको आपने क्लिक करना है, ये तो ये आवाज़ भी आनी चाहिए। अब देखो यहाँ पर दिखाइए, ये दिखाई दे रहा है क्या, डिडक्ट एफ पी सी,
हम्म।
देखा
हाँ सर।
है ना, ये दिखाई दे रहा है ना डिडक्टेड एफ पी सी। जब तक आपका एफ पी सी डिडक्ट ना हो तब तक आपको, तब तक आपको ये समझ लेना कि मेरा डिस्प्ले क्या ही चलेगा, मतलब आपको डिडक्ट करना है, ठीक है। मैं फिर से कह रहा हूँ, ये ऊपर उठता है इस तरीके से और इसके अंदर स्लाइड, तो कई लोग क्या है डायरेक्ट स्लाइड घुसाएंगे, नहीं होगा, इसको उठाकर आपको क्लिप करना पड़ेगा, ठीक है। अब आपको इसमें डिस्प्ले लगाना है, तो हम इसमें डिस्प्ले लगाएंगे, नोटिस करो, ठीक है। आप सबसे पहले यहाँ पर मैनुअल कर सकते हैं, जैसे देखिए ये मैनुअल किया तो आप इसको देख सकते हैं कलर करेक्शन, ये कलर करेक्शन के लिए आपको कहीं अब नॉर्मल कलर तो नहीं दिखाई दे रहे, यह है डार्क ब्लैक, ये लाइट आपका ब्लैक, तो ये थोड़ा सा और आधा ब्लैक आधा वाइट इस तरह से, ये प्रॉपर आपको ये भी हटा देता हूँ मैं, ठीक है। नोटिस कीजिए ये आपका ग्रीन होना, तो प्रॉपर आपने पूरा अच्छे से देख लेना है कि कहीं आपका ऐसा तो नहीं है कि कोई पॉइंट धब्बा या आपको कुछ तो नहीं दिखाई दे रहा है। और जब आप इसको image में टिक करेंगे तो इस तरह की image आ जाएगी। अब इस image में आपको देखना है कोई अबनॉर्मल पार्ट तो नहीं दिखाई दे रहा है, image कहीं धुंधली तो नहीं है, या कहीं पर image का आपको कहीं ऐसा तो नहीं लग रहा है कि यार ये सही नहीं आ रही है, ठीक है। इसके अलावा आप चाहो तो इसको आप ब्राइटनेस को कम ज़्यादा भी कर सकते हो। ये देखिए ये ब्राइटनेस फुल हो गई, ये ब्राइटनेस कम हो गई। तो आप brightness को कम ज़्यादा भी कर सकते हो। इसके अलावा आप टच को भी आप पूरा चेक कर सकते हो। तो जो भी आप यहाँ लिखोगे वो यहाँ पर आएगा। जैसे देखिए ये एक दो तीन चार, तो ये प्रॉपर ये सिंक्रोनाइज होना चाहिए। अब जैसे फॉर एग्जांपल अब मैं दो उंगली से करूँगा, ये देखो, अब मैं तीन उंगली फिंगर से करूँगा, तीन उंगली यूज़ करूँगा, अब मैं चार उंगली यूज़ करूँगा, ठीक है। तो ये asiatelecom देख लिया आपने। तो ये प्रॉपर टच चल रहा है। आप चाहें तो इस तरह से टच भी चेक कर सकते हैं, बेसिक टच कि हाँ कहीं रुक तो नहीं रहा और मेरा टच काम कर रहा है कि नहीं कर रहा, इस तरीके से ये भी आप चेक कर सकते हैं। तो इस तरह से आप इसको चेक कर सकते हैं, जिसमें यहाँ पर जो ये वाला मेन्यू है ये अभी अपडेट होगा। उसके अलावा आप देखो तो यहाँ पर आपको एक ऑटो साइकिल दिया हुआ है। इस आर्ट इस ऑटो साइकिल के अंदर आपने यहाँ पे आप साइकिल डीसी करेंगे तो ये क्या करेगा, ये ऑटोमेटिकली उसको आपको पूरा आपने एक एक करके चेक करने की ज़रूरत नहीं है। ये हमारे डिस्प्ले भाइयों के लिए ताकि वो लगाए और चेक कर ले कि तो हर image को वो सब करके दिखाएगा कि हाँ बार बार इसको ऑटो डीसी साइकिल है, ऑटोमेटिकली ये सारी चीज़ को चेक करके दिखाएगा। आप चाहो तो उसको रिसाइकिल भी कर सकते हो। रिसाइकिल मतलब एक तरह से ये एंटी क्लॉकवाइज चलेगा, उल्टा चलेगा इस तरीके से। और आप चाहो तो इसको स्टॉप कर सकते हो और अपनी साइकिल की स्पीड भी कम ज़्यादा कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पर अगर कुछ अपडेट आया तो आप उस अपडेट के लिए भी आप इसको क्लिक कर सकते हो। कुछ EDP update आया उसके लिए क्लिक कर सकते हो। और यहाँ से आप अपना refresh rate चेक कर सकते हो, टेस्ट कर सकते हो। जो आपके refresh rate होते हैं जिसमें आपका 120 मेगा हर्ट्ज़ का 120 हर्ट्ज़ का डिस्प्ले हो, 60 का डिस्प्ले हो, उस हर्ट्ज़ के वो उसको स्पीड मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, तो आप ये चेक कर सकते हो। तो कैसा लगा ये वीडियो आपको बताएगा ज़रूर, और I hope कि आपकी दुकान में ये होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि भाई डिस्प्ले बहुत महंगा है। और जैसे कि आपने देखा मेरा ये जो भाई है उसका डिस्प्ले टूट गया, उसने अपना डिस्प्ले ही तोड़ दिया, तो ये आप पर ना आए वो दिन, इसलिए आज इसको जाके परचेस करो। जो भी इनके डीलर हैं इंडिया के अंदर, और मैं इनका भी नंबर नीचे डालूंगा, अगर आपको भी डीलर बनना है इनका, या आप चाहते हो कि JCID के प्रोडक्ट सेल करना चाहते हो, या आप डायरेक्ट इनसे बात करना चाहते हो, तो इनके इनसे बात करो, इनका भी नंबर आपको मिल जाएगा। तो ये प्रोडक्ट का खाली रिव्यू है और मैं चाहूँगा कि आप इसको यूज़ करें और इसके क्या फ़ायदे हैं क्या नुकसान है आप कमेंट पे बताएं, क्या आपको अच्छा लगा इसमें, कि कौन सा फ़ायदा सबसे अच्छा लगा, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। सो ये वीडियो देखने के लिए thank you very much, all the best.
इधर उधर घूम लिए हाँ दिल्ली जा रहे हो मैंने सुना है, क्या करने? वो मैडम का कॉल आया है, पांच बार बोला, अरे छठवीं बार चलो यार ज्वाइन कर ही लेते हैं। मैडम बड़े प्यार से बोल रही हैं, अरे शादी करने जा रहे हो क्या? अरे शादी नहीं करना है, पढ़ना है, जिंदगी बनानी है, सीपीयू करना है। वहाँ सीपीयू का आता पता नहीं होगा, बोर्ड भी परचेज करने पड़ेंगे, टूल भी उन्हीं से परचेज करना पड़ेगा, हर दिन कुछ ना कुछ खरीदवाएंगे भाई। और बाद में क्या बोलेंगे, टीचरों का नंबर नहीं देते, बहुत बिजी हैं, वो बराक ओबामा की औलाद है हमारी टीचर। तो भाई ऐसे इंस्टीट्यूट में क्यों जाना जहाँ टीचरों का नंबर ही नहीं है तुम्हारे पास। तो इससे अच्छा asiatelecom एक्सपीरियंस टीचर के साथ पढ़ो, एक्सपीरियंस टीचर का नंबर लो, जिंदगी और अपडेट हो। 5G का कोर्स लो मेरे से और iPhone का ऑनलाइन फ्री कोर्स लो। iPhone के लिए तो कहीं जाने की जरूरत ही नहीं है। प्लस हमारे साथ अगले महीने सीपीयू कंपटीशन करो, 28 तारीख का बैच है, बहुत स्पेशल क्लास है, 25 को ज्वाइन करना है। एमडी सर को कॉल करो कि सर मुझे अक्टूबर का बैच ज्वाइन करना है। और सच बता रहा हूँ, ना पैसे बर्बाद होंगे ना टाइम, जबकि टेक्नीशियन से टीचर बना दूंगा।